हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम दोस्तों बात करेंगे Uksssc Ukpsc GS postmortem classes part 11 के बारे में। इससे पहले मैं आपको जीएस यानी कि जनरल स्टडी के ऊपर ऑलरेडी 10 पार्ट दे चुका हूं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप उन पार्ट्स को दोस्तों जरूर देख लीजिएगा। और आज से हमारा ग्यारहवां पार्ट शुरू हो रहा है, जिसमें से हम दोस्तों आप जितने भी पार्ट्स आगे देंगे उसमें 50 इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चंस को पढ़ते हुए चलेंगे, क्योंकि Uksssc का आप लोगों का एग्जाम आने वाला है जल्दी, VDO VPDO वाला एग्जाम अगले महीने है आपका दिसंबर में, और साथ ही साथ आपका जो Lower PCS वाला एग्जाम है वो भी अगले महीने है। तो उसी के रिगार्डिंगली मैंने जो प्रीवियस एग्जाम्स में प्रश्न आए हुए हैं history, polity, geography, economics, computer और साइंस के, उन सभी प्रश्नों को आपके सामने संकलित करके 50-50 प्रश्नों के माध्यम से हम पढ़ते रहेंगे। तो इन प्रश्नों को भी आप दोस्तों रिवाइज जरूर करते रहें। वीडियो पसंद आती है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएँ कि आपको ये फॉर्मेट कैसा लग रहा है। अगर आप लोग के रिव्यूज अच्छे आते हैं तो फिर इस पार्ट्स को हम आगे कंटिन्यू करते रहेंगे। और ये सारे के सारे प्रश्न दोस्तों मैक्सिममली ऐसे हैं जो कि प्रीवियसली कहीं ना कहीं एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। और दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर लें, ताकि हमारे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यूसली मिलते रहें। आज का हमारा पहला प्रश्न है कि संविधान के अनुच्छेद 243 का संबंध किससे है? तो आर्टिकल 243 का संबंध है दोस्तों किससे? पंचायती राज व्यवस्था से। किससे? पंचायती राज व्यवस्था से। आर्टिकल 243 ए से लेकर आर्टिकल 243 ओ तक पंचायती राज व्यवस्था के बारे में बताया गया है। और वहीं आर्टिकल 243 पी से लेकर के आगे जेड तक फिर हमारा नगरीय स्वायत्त शासन प्रणाली के बारे में बताया गया। और वहीं पंचायती राज व्यवस्था के बारे में दोस्तों हमारा 11वीं अनुसूची में भी बताया गया है, जबकि नगरीय स्वायत्त शासी प्रणाली के बारे में, नगरीय स्वशासन प्रणाली के बारे में हमारा 12वीं अनुसूची में बताया गया है। अगला प्रश्न है, प्रत्येक वर्ष मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है। कब? 10 दिसंबर को। ओलंपिक मशाल किसका प्रतीक माना जाता है? तो ओलंपिक में मशाल निरंतरता का प्रतीक माना जाता है। लेक्चर में प्रश्न पूछा गया है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन संघ ने किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी को I am badminton जागरूकता अभियान हेतु राजदूत बनाया है? तो वह है पीवी सिंधु। पीवी सिंधु को अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन संघ ने I am badminton जागरूकता अभियान हेतु राजदूत बनाया है। किसे? पीवी सिंधु को। पीवी सिंधु का संबंध किस खेल से है? तो बैडमिंटन से, आप लोगों को पता होगा। 1950 के भारतीय संविधान के भाग सी में कुल कितने राज्य थे? तो 1950 के भारतीय संविधान के भाग सी में कुल हमारे 10 राज्य थे। कितने? 10। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान एक राष्ट्र का स्तंभ नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो भारतीय संविधान एक राष्ट्र का स्तंभ नामक पुस्तक के लेखक हैं ग्रेनविले ऑस्टिन। कौन? ग्रेनविले ऑस्टिन। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद कारखानों आदि में बच्चों के रोजगार पर प्रतिबंध लगाता है? तो आर्टिकल 24 बाल श्रम पर प्रतिबंध, जो कि हमारा भारतीय संविधान के भाग 3 के अंतर्गत मौलिक अधिकार में आता है। वही आर्टिकल 24 दोस्तों।
कारखानों इत्यादि में काम करने वाले बच्चों के रोजगार पर प्रतिबंध लगाता है। अगर आप लोगों को ज्ञात है तो आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24 इन दोनों का ही संबंध दोस्तों क्या शोषण के विरुद्ध अधिकार से माना जाता है, जो कि मौलिक अधिकारों के अंतर्गत आता है। तो भाग थ्री में इसके बारे में बताया गया है और इस आर्टिकल 24 में बाल श्रम पर प्रतिबंध के बारे में बताया गया। तो कौन सा अनुच्छेद कारखानों आदि में बच्चों के रोजगार पर प्रतिबंध लगाता है, वह है अनुच्छेद 24, बाल श्रम पर प्रतिबंध बताता है, ठीक है। और शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24 में हमें मिलते हैं। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। और यहीं से दोस्तों आपका प्रश्न ये बन जाता है एग्जाम में, निम्न में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो इस प्रकार के प्रश्न आपको रिलेट करते हुए फिर पढ़ने पड़ते हैं। तो आठ के आठ राज्य के नाम आपको याद होने चाहिए, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। इन आठ राज्यों से हमारी कर्क रेखा होकर गुजरती है, भारत के आठ राज्यों से होकर। अगला प्रश्न, भारत की एकमात्र नदी कौन सी है जो कि कर्क रेखा को दो बार काटती है? तो माही नदी ऐसी नदी है जो कि कर्क रेखा को दो बार काटती है। कर्क रेखा कुल कितने देशों से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा कुल सत्रह देशों से होकर गुजरती है। कितने दोस्तों? सत्रह देशों से होकर। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में किसे समाप्त करने की बात कही गई है? तो भारतीय संविधान का जो हमारा आर्टिकल सेवनटीन है दोस्तों, ये संबंध है किससे? अस्पृश्यता के अंत से, ठीक है, किससे? अस्पृश्यता के अंत से। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में, सत्रह में अस्पृश्या, अस्पृश्यता की प्रथा को समाप्त करने की बात की गई है। वहीं आर्टिकल सोलह में दोस्तों लोक नियोजन के अवसर की समानता के बारे में बताया गया है। अगला प्रश्न है, मूल संविधान में संपत्ति का अधिकार वर्णित था किसमें? तो मूल संविधान में संपत्ति का अधिकार वर्णित था आर्टिकल इकतीस में। किसमें? अनुच्छेद इकतीस में। लेकिन अभी इसे वर्तमान में कहाँ पे तीन सौ ए में स्थानांतरित कर दिया गया है, ठीक है। और पहले क्या था? पहले हमारा ये मौलिक अधिकार था, लेकिन वर्तमान में इसे विधिक अधिकार बना दिया गया है। तो मूल संविधान में संपत्ति का अधिकार किसमें? आर्टिकल थर्टी वन में था। मूल संविधान में हमारे कितने मौलिक अधिकार थे? सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन वर्तमान में कितने हैं? छह ही मौलिक अधिकार हैं, क्योंकि संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया। अगला प्रश्न है, किस संविधान संशोधन के तहत संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाकर विधिक अधिकार या कानूनी अधिकार बनाया गया है? तो चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अड़हत्तर द्वारा संपत्ति के अधिकार को आर्टिकल थर्टी वन से हटाकर विधिक अधिकार या कानूनी अधिकार बनाया गया है। अगला प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस के कारण हुआ था? तो रॉलेट एक्ट के विरोध में हमारा क्या हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। किसके? रॉलेट एक्ट के विरोध में, ठीक है। और जलियांवाला बाग हत्याकांड का हुआ था दोस्तों तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हमारा जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है। और किसके विरोध में? रॉलेट एक्ट के विरोध में हमारा जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। दस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को रॉलेट एक्ट पारित किया गया था, जिसे काला कानून अधिनियम भी कहा जाता है, ठीक है। और तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग हत्याकांड, जिसे अमृतसर हत्याकांड भी कहा जाता है, रॉलेट एक्ट के कारण ही हुआ था। अगला प्रश्न, रॉलेट एक्ट के विरोध में कौन सा आंदोलन चलाया गया था? तो गांधी जी के द्वारा सत्याग्रह आंदोलन रॉलेट एक्ट के विरोध में यहाँ पे चलाया गया था। अगला प्रश्न, अदिति अशोक को अर्जुन पुरस्कार दो हज़ार बीस से सम्मानित किया गया था, यह किस खेल से संबंधित है? तो अदिति अशोक हमारे गोल्फ से संबंधित है। किससे? गोल्फ से।
सत्रहवां प्रश्न है, ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? यानी कि नॉर्मली पूछा गया कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो सुभाष चंद्र बोस द्वारा तीन मई उन्नीस सौ उनतालीस को फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किस की गई थी? किसके द्वारा? सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा की गई थी ऑल इंडिया ब्लॉक फॉरवर्ड की स्थापना, ठीक है, उन्नीस सौ उनतालीस में। कब? तीन मई उन्नीस सौ उनतालीस को। अगला प्रश्न है, कानपुर शहर से अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो कानपुर शहर से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व नाना साहिब ने किया था। किसने? नाना साहिब ने, जिनका मूल नाम क्या था? धोंदू पंत इनका मूल नाम था और ये बाजीराव के दत्तक पुत्र माने जाते हैं। तो कानपुर से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने? नाना साहिब ने। वहीं झांसी से किसने किया था? रानी लक्ष्मीबाई ने किया था। लखनऊ, आगरा और अवध से किसने किया था? बेगम हजरत महल ने किया था। और बिहार से किसने किया था? बिहार से कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था। याद रखना है आपको, ठीक है। अगला प्रश्न, बच्चों, गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण से संबंधित योजना है कौन सी? तो बच्चों और गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण से संबंधित योजना है दोस्तों क्या? मिशन इंद्रधनुष योजना। तो प्रश्न ये बन सकता है कि मिशन इंद्रधनुष योजना का संबंध किससे है? तो बच्चों तथा गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण से माना जाता है। और दिसंबर 2014 से हमारी मिशन इंद्रधनुष योजना की शुरुआत हुई थी। और बार बार ये दोस्तों योजना हमारी अपडेट भी होती रहती है। अभी इसका थर्ड फेज हमारा चल रहा है। क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य है दोस्तों कौन सा? राजस्थान। वहीं क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है दोस्तों? वो है गोवा। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है दोस्तों? वो है उत्तर प्रदेश। और जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है दोस्तों? वो है सिक्किम। अगला प्रश्न है, नाना घाट अभिलेख किस शासक के विषय में विस्तृत जानकारी प्रदान करता है? तो नाना घाट अभिलेख दोस्तों सातकर्णी प्रथम शासक के संबंध में विस्तृत जानकारी प्रदान करता है। कौन? नाना घाट अभिलेख। गुरिल्ला युद्ध प्रणाली के संबंध में शिवाजी का अग्रगामी किसे माना जाता है? तो गुरिल्ला युद्ध प्रणाली के कारण शिवाजी हमारे काफी प्रसिद्ध थे दोस्तों, और इन्हीं की अग्रगामी के रूप में मलिक अंबर को जाना जाता है, ठीक है, किसे? मलिक अंबर को। अगला प्रश्न है, इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक कौन है? तो मौलाना अबुल कलाम आजाद जी इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक है। कौन? मौलाना अबुल कलाम आजाद जी। अगला प्रश्न है, कौन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष था? तो आचार्य जे बी कृपलानी जी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार किस राज्य में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या का प्रतिशत उसके कुल जनसंख्या के प्रतिशत के हिसाब से न्यूनतम है? तो उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या का प्रतिशत उसकी कुल जनसंख्या के प्रतिशत के हिसाब से सबसे न्यूनतम माना जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन एक ठंडी जलधारा है? ठीक है, तो ठंडी जलधारा क्या है? वेनेजुएला जलधारा या वेंगुएला जलधारा हमारी ठंडी जलधारा है, ठीक है, ठंडी जलधारा है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सगड़, सड़क सघनता है? तो भारत के केरल राज्य में सर्वाधिक सड़क सघनता है, किसमें? केरल में।
मैसाबी श्रेणी किस खनिज से संबंधित है? तो मैसाबी श्रेणी का संबंध माना जाता है लौह अयस्क से। किसके? लौह अयस्क से। अगला प्रश्न, डागर बैंक जो एक महत्वपूर्ण मत्स्य क्षेत्र माना जाता है किस सागर में स्थित है? ठीक है, तो डागर बैंक जो एक महत्वपूर्ण मत्स्य क्षेत्र माना जाता है यह उत्तर सागर में स्थित है। किसमें दोस्तों? उत्तर सागर में स्थित है। अगला प्रश्न, कोयला का सर्वश्रेष्ठ प्रकार कौन सा है? तो कोयले का सर्वश्रेष्ठ प्रकार है दोस्तों कौन सा? एंथ्रासाइट कोयला सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रकार माना जाता है। अगला प्रश्न, IAAF world U twenty championship में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन है? तो IAAF world U twenty championship में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट है हिमा दास, जिन्हें ढींग एक्सप्रेस भी कहा जाता है। ठीक है, ये एक प्रसिद्ध एथलीट खिलाड़ी है कौन? हिमा दास, जिन्हें ढींग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न, दांडी मार्च नमक सत्याग्रह कितने चला था, कितने दिनों तक चला था? तो दांडी मार्च या नमक सत्याग्रह दोस्तों हमारा 24 दिनों तक चला था। और नमक सत्याग्रह की शुरुआत महात्मा गांधी जी ने भारत सरकार में ब्रिटिश सरकार द्वारा लाए गए नमक कर के खिलाफ में की थी और 12 मार्च 1930 को नमक सत्याग्रह या दांडी मार्च का प्रारंभ हुआ था और 6 अप्रैल 1930 तक यह हमारी दांडी मार्च चला था। ठीक है, और कितने दिनों की यात्रा थी दोस्तों? 24 दिनों की ये यात्रा थी। ये आपको पॉइंट डायरेक्टली नोट डाउन करना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि दक्षिणेश्वर काली मंदिर कहाँ स्थित है, जहाँ हाल ही में मेट्रो की नॉर्थ साउथ लाइन का उद्घाटन फरवरी 2021 में प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा किया गया था। तो दक्षिणेश्वर काली मंदिर दोस्तों हमारा कोलकाता में स्थित है। कहाँ पे? कोलकाता में। सोन नदी किसकी सहायक नदी है दोस्तों? सोन नदी गंगा की सहायक नदी है। ठीक है, गंगा की सहायक नदी है सोन नदी। बेतवा, हिंडन, चंबल और टोंस किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये यमुना की सहायक नदियां हैं। अगला प्रश्न है, किसके द्वारा बाल श्रम, दास्ता और तस्करी से बच्चों की मुक्ति हेतु बचपन बचाओ आंदोलन शुरू किया गया? तो कैलाश सत्यार्थी जी के द्वारा बचपन बचाओ आंदोलन शुरू किया गया बाल श्रम, दास्ता और तस्करी से बच्चों की मुक्ति हेतु। इसी के साथ दोस्तों कैलाश सत्यार्थी जी को बाल अधिकार कार्यकर्ता के रूप में भी जाना जाता है और 2014 में इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार भी सम्मानित किया, नोबेल शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। किसे? कैलाश सत्यार्थी को एक बाल अधिकार कार्यकर्ता के रूप में इन्हें जाना जाता है। इन्होंने बचपन बचाओ आंदोलन के साथ साथ ही दोस्तों बच्चों की शिक्षा के लिए, बच्चों की श्रम दासता से मुक्ति के लिए या तस्करी से मुक्ति के लिए, उनके विकास के लिए काफ़ी सारी अलग अलग योजनाओं को या आंदोलनों को भी शुरू किया हुआ है। अगला प्रश्न है, क्रांतिकारियों की एक गुप्त सोसाइटी अभिनव भारत है किसके द्वारा गठित की गई थी? तो वी डी सावरकर जी के द्वारा 1904 में एक गुप्त सोसाइटी अभिनव भारत गठित की गई थी। इसके द्वारा वी डी सावरकर जी के द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न है, फरवरी 2021 में किस आसियान देश की सेना ने सत्ता पर कब्जा कर देश में एक वर्ष के आपातकाल की घोषणा की? तो फरवरी 2021 में म्यांमार देश की सेना ने सत्ता पर कब्जा करके एक वर्ष के आपातकाल की घोषणा की थी। किसने? म्यांमार ने। करंट अफेयर का क्वेश्चन था। अगला प्रश्न दोस्तों, कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थित है? तो कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो कि भारत का सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, यह तमिलनाडु के तिरुवेलनरी या तिरुनेलवेली जिले में स्थित है, ठीक है। और जो ये कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, इसका निर्माण किस देश के सहयोग से हुआ है? तो रूस के सहयोग से इसका निर्माण हुआ है। किसके? रूस देश के सहयोग से हमारा कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र का निर्माण हुआ है। अगला प्रश्न है, तारापुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। नरोरा कहाँ है दोस्तों? उत्तर प्रदेश में स्थित है। कलपक्कम कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। कैगा कहाँ है? कैगा कर्नाटक में है। और काकरापार कहाँ है? गुजरात में स्थित है। ये सभी सभी परमाणु ऊर्जा संयंत्र दोस्तों आपको याद रखने हैं। कुडनकुलम तमिलनाडु में है, तारापुर महाराष्ट्र में है, नरोरा में, नरोरा उत्तर प्रदेश में है, कलपक्कम तमिलनाडु में है, कैगा कर्नाटक में है और काकरापार गुजरात में है। सभी बहुत महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन किसकी प्रतिक्रिया में शुरू किया गया? तो क्रिप्स प्रस्ताव की प्रतिक्रिया में हमारा भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था, ठीक है। और कब किया गया दोस्तों ये नॉर्मली? तो 9 अगस्त या 8 या 9 अगस्त आप कह सकते हैं, 8 या 9 अगस्त 1942 को हमारा भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था, ठीक है। और एक क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? मार्च 1942 में क्रिप्स मिशन भारत आता है, जिसे गांधी जी ने post dated cheque of filling bank भी कहा था। और इसी के दौरान दोस्तों हमारा भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था। अगला हमारा प्रश्न है, ऑपरेशन शून्यकाल किस आंदोलन के दौरान चलाया गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही ऑपरेशन जीरो आवर या ऑपरेशन शून्यकाल चलाया गया था, ठीक है। और भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 8 अगस्त या 9 अगस्त 1942 से मानी जाती है, ठीक है, याद रखना है आपको, ठीक है। अगला प्रश्न है, समाजवाद, लोकतंत्री, धर्मनिरपेक्षता तथा संघवाद में से कौन भारतीय संविधान की प्रस्तावना का हिस्सा नहीं है? तो समाजवाद, लोकतंत्री, धर्मनिरपेक्षता और संघवाद में से दोस्तों हमारा संघवाद क्या है? भारतीय संविधान के प्रस्तावना का हिस्सा नहीं है, ठीक है। तो प्रस्तावना में क्या है? समाजवाद, लोकतंत्रात्मक और धर्मनिरपेक्षता की बात की गई है। धर्मनिरपेक्षता को हम पंथ निरपेक्षता भी कहते हैं, तो संघवाद का उल्लेख हमारा प्रस्तावना में नहीं मिलता है। समाजवाद, पंथ निरपेक्ष तथा अखंडता यानी कि एस पी ए को भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कब जोड़ा गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा दोस्तों समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता यानी कि एसपीए को भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था। पहले प्रस्तावना में दोस्तों समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता नहीं थे, लेकिन इन्हें बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था। बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों ये प्रश्न है, अलग अलग प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है कि समाजवाद को भारतीय संविधान में या प्रस्तावना में किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया, पंथ निरपेक्ष को कैसे जोड़ा गया, अखंडता को कैसे जोड़ा गया, तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। अगला प्रश्न है, भांगड़ा नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो पंजाब से संबंधित है भांगड़ा, और यह नृत्य मुख्य रूप से बैसाखी से जुड़ा हुआ माना जाता है। कथकली और मोहिनीअट्टम कहाँ का नृत्य है? तो ये केरल के क्या है नृत्य है। तो जो कथकली और मोहिनीअट्टम शास्त्रीय नृत्य है कहाँ के हैं? केरल के हैं। कथक कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का है। गरबा कहाँ का है? गुजरात का है। बिहू कहाँ का है? उड़ीसा का है। और ओडिसी नृत्य, सॉरी बिहू असम का है और ओडिसी नृत्य हमारा कहाँ का है? उड़ीसा का है। तो भांगड़ा दोस्तों पंजाब का है। कथकली और मोहिनीअट्टम केरल का है, कथक उत्तर प्रदेश का है, गरबा गुजरात का है, बिहू असम का है और ओडिसी उड़ीसा का है। अगला प्रश्न, भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है जिसमें उपस्थित होते हैं कौन? तो सदन के दोनों सदनों के सभी सदस्य हमारे उपराष्ट्रपति के चुनाव के निर्वाचक मंडल में उपस्थित होते हैं। तो उपराष्ट्रपति के चुनाव के निर्वाचक मंडल में कौन? सदन के दोनों सदनों के सभी सदस्य उपस्थित होते हैं और उपराष्ट्रपति का जो चुनाव है वह एकल हस्तांतरित मत के माध्यम से अनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली के अनुसार गुप्त मतदान द्वारा किया जाता है। तो बहुत बार दोस्तों ये प्रश्न भी बनता है कि उपराष्ट्रपति का चुनाव कैसे किया जाता है, तो एकल हस्तांतरित मत के माध्यम से अनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली के अनुसार गुप्त मतदान द्वारा हमारा उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। अगला प्रश्न, मेगस्थनीज एक ग्रीक राजदूत किसके दरबार में भारत आया था? तो मेगस्थनीज जो था दोस्तों वह चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भारत आया था। किसके? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। और इसी की एक फेमस रचना है दोस्तों कौन सी? इंडिका। और इंडिका पुस्तक में ही इन्होंने मौर्यों के प्रशासन और समाज का वर्णन भी किया हुआ है। तो मेगस्थनीज किस ग्रीक राजपूत के दरबार में भारत आया था या किसके दरबार में भारत आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भारत आया था। और चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक था। मेगस्थनीज पाटलिपुत्र में सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था और उसी के बाद में यह चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। इसने इंडिका पुस्तक की रचना की जिसमें मौर्यों के प्रशासन और समाज का वर्णन है। अगला प्रश्न, किसने ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधाएं प्रदान करने की अवधारणा का प्रस्ताव रखा? तो ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधाएं प्रदान करने की अवधारणा का प्रस्ताव डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा रखा गया था। राष्ट्रीय सुरक्षा कोष की स्थापना कब की गई थी? तो 22 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को राष्ट्रीय सुरक्षा कोष की स्थापना की गई 22 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। अगला प्रश्न है, भारतीय औद्योगिक पुनर्-, पुनर्निर्माण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण bank, industrial reconstruction bank of India IRBI की स्थापना 20 मार्च उन्नीस सौ पचासी को की गई थी। कब? 20 मार्च उन्नीस सौ पचासी को। अगला प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा नई औद्योगिक नीति न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी की घोषणा कब की गई? तो 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को भारत सरकार के द्वारा नई औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पचानवे में दोस्तों डब्ल्यूटीओ की स्थापना होती है। अगला प्रश्न है, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ अट्ठासी में भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, दक्षेस या सार्क की स्थापना कब हुई थी? तो दक्षेस सार्क की स्थापना दोस्तों हमारी उन्नीस सौ पिचासी में हुई थी। कब? उन्नीस सौ पिचासी में। अगला प्रश्न है, स्वामीनाथन समिति का संबंध किस क्षेत्र से संबंधित है? तो स्वामीनाथन समिति जो है वह जनसंख्या नीति से संबंधित समिति है। अगला प्रश्न है, भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक आईआरबीआई की स्थापना कब हुई थी? तो 20 मार्च उन्नीस सौ पिचासी को आईआरबीआई की स्थापना होती है। कब? 20 मार्च उन्नीस सौ पिचासी को। और यहाँ पर था दोस्तों हमारा आईआरबीआई, तो ये क्वेश्चन हमारा थोड़ा सा रिपीट हो गया है, ठीक है, 20 मार्च उन्नीस सौ पिचासी। अगला प्रश्न है, भारत के किस देश में सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र है? किस राज्य में, सॉरी, तो उत्तर प्रदेश में हमारा सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र है और उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ पे? लखनऊ। अगला प्रश्न है, ग्रामीण क्षेत्रों में इंटरनेट और ब्रॉडबैंड सुविधा या ब्रॉडबैंड कनेक्शन बढ़ाने हेतु किस योजना सॉरी प्रश्न दोबारा पढ़ लेता हूँ मैं कि ग्रामीण क्षेत्र में इंटरनेट और ब्रॉडबैंड कनेक्शन बढ़ाना किस योजना का मुख्य उद्देश्य है? तो ग्रामीण क्षेत्र में इंटरनेट और ब्रॉडबैंड कनेक्शन को बढ़ाना डिजिटल इंडिया योजना का हमारा एक मुख्य उद्देश्य माना जाता है। और डिजिटल इंडिया योजना की शुरुआत कब से हुई थी? एक जुलाई 2015 से इसकी शुरुआत की गई थी प्रधानमंत्री द्वारा। और इसी डिजिटल योजना या डिजिटल इंडिया योजना का मुख्य लक्ष्य क्या है, मुख्य उद्देश्य क्या है कि ग्रामीण क्षेत्रों में इंटरनेट को पहुंचाना तथा ब्रॉडबैंड कनेक्शन को बढ़ाना। और आज का दोस्तों आपका होमवर्क का क्वेश्चन है कि स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना एस जी एस वाई को कब शुरू किया गया था? इसका आंसर दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और आज के ये साठ ही क्वेश्चंस आपको कैसे लगे ये भी आप लोग जरूर बताइएगा। सभी प्रश्न दोस्तों एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है, एग्जाम में आगे भी आपको इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिल सकते हैं, तो इसलिए अब हमारी जीएस की इसी प्रकार की क्लासेस कंटिन्यू रहेंगी। अगर आप लोगों का फीडबैक अच्छा आता है दोस्तों तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेज प्रोवाइड करा पाऊँ। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching इस video, see you next time. धन्यवाद आप सभी लोगों का वीडियो को देखने के लिए। और दोस्तों अगर आप उत्तराखंड के किसी भी एग्जाम्स के लिए किसी भी ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट या फिर किसी भी ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick को डाउनलोड करके जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।